Hello students, welcome to my channel civil engineering chapterwise. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ fluid mechanics लेक्चर सेवन। इसमें हम डिस्कस करेंगे Fundamentals of Fluid Flow। आइए स्टार्ट करते हैं आज की video. Content of this chapter. इस चैप्टर में हम कवर करेंगे Types of Flow, जिसमें steady flow, unsteady flow, laminar flow and turbulent flow, uniform and non uniform flow, जो टाइप फ्लो के हैं उन सबको हम कवर करेंगे। इसके अलावा discharge and continuity equation, उसके बाद types of hydraulic energy that is potential energy, kinetic energy and pressure energy, और लास्ट में हम करेंगे Bernoulli's theorem कवर। आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। Types of Flow, इसमें हम डिस्कस करेंगे steady unsteady flow, uniform non uniform flow, laminar turbulent flow, compressible incompressible flow, rotational and irrotational flow, ideal and real flow, 1, 2 and three-dimensional flow. तो फर्स्ट है हमारा इसमें steady and unsteady flow. Steady flow क्या होता है? It is the type of flow in which fluid parameters that is velocity, pressure and density etcetera at any point in a flow field do not change with time. Do not change with time. Time के अकॉर्डिंग वो चेंज ना हो, यानी इसका कहने का मतलब है जो वो किसी टाइम पे किसी पॉइंट पे फ्लूइड पैरामीटर्स हैं वही पैरामीटर्स किसी दूसरे जगह पे किसी दूसरे टाइम पे सेम होंगे। जैसे कि इस फिगर में आप देख सकते हैं before and after fluid parameters, ये एरो से हमने इसको सिंबलाइज किया है। फ्लूइड पैरामीटर्स जैसे वेलोसिटी यहाँ पे सेम है और कुछ टाइम बाद वही वेलोसिटी हमारी यहाँ पर भी सेम है, दोनों वेलोसिटी हमारी सेम है, तो ये जो फ्लो होगा ये हमारा स्टेडी फ्लो होगा। ओके, जैसे इस रिलेशन में भी इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, del V by del T यानी कि change in velocity with respect to time और change in pressure with respect to time ये जीरो के इक्वल है, तो इसका मतलब है ये है हमारे स्टेडी फ्लो। नेक्स्ट आता है हमारा Unsteady flow. ये इसका बिल्कुल अपोजिट है, जिसमें फ्लूइड पैरामीटर्स चेंज हो जाएं टाइम के अकॉर्डिंग, तो वो हमारे जो फ्लो होगा वो होगा Unsteady flow. मैथमेटिकली इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं del V by del T यानी कि change in velocity divide by change in time equal नहीं होते जीरो के, और सेम ऐसा ही change in pressure with respect to time equal नहीं होंगे जीरो के, तो ये होगा हमारा Unsteady flow. इस फिगर में हम समझने की कोशिश करते हैं जो फ्लूइड पैरामीटर्स पहले थे बिफोर, वो फ्लूइड मैटर्स आगे जाके कुछ टाइम बाद चेंज हो जाते हैं और इस टाइप के फ्लो को बोलते हैं Unsteady flow. नेक्स्ट आता है हमारा uniform and non uniform flow. It is defined as a type of flow in which velocity of flow of a fluid at any instant does not change with respect to space. इसमें स्पेस की बात की गई है, जगह पे, यानी कि एक जगह पे किसी फ्लो की वेलोसिटी जो है वही वेलोसिटी दूसरी जगह पे भी हो तो उस फ्लो को बोलते हैं Uniform flow. ओके, जैसे ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन इसमें दिया है del V by del S, यानी कि टाइम इसमें नहीं है, इसमें स्पेस की वैल्यू है, स्पेस के रिस्पेक्ट में हम इसको जज करते हैं। Change in velocity with respect to space जब टाइम कांस्टेंट हो इक्वल्स टू जीरो, तो ये होगा हमारा फ्लूइड पैरामीटर्स और Uniform flow. जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं Uniform flow, इसमें वेलोसिटी हर जगह पे सेम है, ये देखिए वेलोसिटी हर जगह पे सेम है, तो इसको बोलेंगे Uniform flow. और इसका बिल्कुल अपोजिट है non uniform flow. Non uniform flow क्या होगा, इसमें जो हमारी वेलोसिटी है वो किसी जगह पे अलग है और किसी जगह पे अलग है, दोनों में डिफरेंस है, तो इसको बोलेंगे हम non-uniform flow. जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया, ये हमारा जीरो के इक्वल नहीं होता, जिसमें change in velocity with respect to time with respect to space और इसमें टाइम हमारा कांस्टेंट हो। Okay, laminar and turbulent flow. Next हमारा आता है laminar and turbulent flow. It is defined as a type of flow in which each fluid particle has a definite path and path of individual particle do not cross each other. आप इस फिगर से इसको अच्छे से क्लियर समझ पाएंगे। ये देखिए, ये है हमारा Laminar flow, जिसमें जो फ्लूइड पार्टिकल्स हैं उन सभी का अपना एक डेफिनेट पाथ है, वो एक दूसरे को पाथ को क्रॉस नहीं करते, तो इस टाइप के फ्लो को बोलते हैं Laminar flow. इसके बिल्कुल अपोजिट जो हमारा फ्लो होता है उसको बोलते हैं turbulent flow. इसमें क्या होता है, जो हमारे फ्लूइड पार्टिकल्स हैं उनका एक फिक्स पाथ नहीं होता, वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं along the flow, flow direction, और एक दूसरे के पाथ को भी वो क्रॉस कर सकते हैं। तो इस टाइप के फ्लो को बोलते हैं turbulent flow. और रेनॉल्ड्स नंबर के थ्रू हम इसको चेक कर सकते हैं। अगर रेनॉल्ड्स नंबर 2000 से नीचे है तो वो होगा हमारा रेनॉल्ड्स नंबर Laminar flow के केस में, और अगर turbulent flow का केस है तो उसमें रेनॉल्ड्स नंबर हमारा 4000 से ज़्यादा होगा, 4000 से ज़्यादा होगा तो वो होगा हमारा turbulent flow. ओके, नेक्स्ट आता है हमारा compressible flow and incompressible flow. जिस लिक्विड को हम कंप्रेस कर सके, यानी कि जिसकी डेंसिटी चेंज हो जाए, वो होगा हमारा कंप्रेसिबल, और इसकी डेंसिटी चेंज ना हो, कांस्टेंट रहे, वो होगा हमारा इनकम्प्रेसिबल। ये देखिए, कंप्रेसिबल में हमारी डेंसिटी चेंज हो रही है, यानी कि वो कांस्टेंट नहीं है, वो चेंज हो सकती है, तो वो होगी हमारी compressible flow. और सेकंड जो हमारा incompressible flow होता है, वो है ये, जिसमें हमारी डेंसिटी एज इट इज़ रहेगी, वो हो गई हमारी incompressible flow. इसमें एक इम्पोर्टेंट नोट भी है, liquids are generally incompressible which means that pressure and temperature changes have very little effect on their volume. Gases are compressible fluid. Okay, इसमें क्या बताया गया है, जो हमारे लिक्विड्स हैं उस पर टेम्परेचर और प्रेशर का काफ़ी कम इफेक्ट पड़ता है और वो इसलिए हम उनको कंसिडर करते हैं incompressible. बट गैस के केस में ये काफ़ी हाईली Compressible होते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है rotational flow और irrotational flow. Rotational flow क्या होता है? It is a type of flow in which fluid particles also rotate about their own axis while flowing along a streamline. इसमें जो है ये देखिए, ये हमारा rotational flow, इसमें जो फ्लूइड पार्टिकल्स हैं वो अपने एक्सिस के अलोंग रोटेट करते हैं। जैसे ये जो पार्टिकल है इसके एक्स वाई डायरेक्शन में जो सिंबल शो कर रहा है वो सिंबल यहाँ पे चेंज हो रहा है, फिर यहाँ से फिर वो दोबारा चेंज हो रहा है, फिर यहाँ पे अलग बिल्कुल है, यहाँ पे फिर बिल्कुल अलग है। तो इसका मतलब ये एक जगह पे अपने रोटेट कर रहे हैं और इसको बोलते हैं rotational flow. अगर ये फ्लूइड पार्टिकल्स रोटेट ना करें, फिक्स पोजीशन पे रहें, तो उसको बोलते हैं irrotational flow. Irrotational flow जैसे कि इस फिगर में आप देख सकते हैं, इसमें कोई भी फ्लूइड पार्टिकल अपनी शेप चेंज नहीं कर रहा है, अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहा है, और इसको बोलते हैं हम irrotational flow. नेक्स्ट आता है हमारा real flow and ideal flow. तो इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। real flow हमारा क्या होता है, जो नॉन विस्कस हो, ओके, जिसमें नो शियर स्ट्रेस हो और एडजेसेंट लेयर के बीच में कोई भी स्ट्रेसेस ना हो, जो incompressible हो, उसके अंदर विस्कोसिटी ना हो और सरफेस टेंशन ना हो, तो वो होता है हमारा ideal fluid. But ideal fluid कभी भी एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करता। हम काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स में इसको हम कंसिडर करके अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर लेते हैं कि अगर ideal fluid यहाँ पे होता तो इसका रिजल्ट हमारा चेंज हो सकता था। ओके, अब real fluid क्या होते हैं, जिसमें विस्कोसिटी होती है, जिसमें सरफेस टेंशन होती है, जिसमें कंप्रेसिबिलिटी होती है, उन सब ये सारे फ्लूइड पैरामीटर्स अगर किसी फ्लूइड में होते हैं तो वो हमारे real fluid होते हैं। एक्चुअल में हमारे सारे जो फ्लूइड्स हैं वो real fluid हैं। Actual practice all the fluids are real fluids. Next हमारा आता है वोर्टेक्स flow. वोर्टेक्स flow क्या होता है? It is defined as a flow of fluid along a curved path, जिसमें flow एक सर्कुलर और एक कर्व्ड पाथ ट्रेवल करता है, उस flow को बोलते हैं वोर्टेक्स flow. ओके, ये देखिए इस फिगर में ये जो वाटर का है एक इमेज है, ये सर्कुलर पाथ फॉलो कर रहा है वाटर, और ये देखिए स्मोक, ये धुएँ का एक ये धुएं का हमारा वोर्टेक्स Flow का शो, शो किया गया है धुएं से। ये देखो सर्कुलर डायरेक्शन में अपराइज कर रहा है। In a fluid dynamics a vortex is a region in a fluid in which flow revolves around an axis line. Okay, जिसमें Flow है वो रिवॉल्व करता है अराउंड एन एक्सिस लाइन, जैसे कि स्मोक रिंग है, वर्लपूल्स है और wake of boat and the winds surrounding a tropical cyclone. Cyclone में जो विंड घूमती हैं वो भी हमारी वोर्टेक्स Flow होता है, टोर्नेडो में भी। अब इसमें दो टाइप के होते हैं vortex flow, free vortex flow और फोर्स्ड वोर्टेक्स Flow. फ्री में कोई भी एक्सटर्नल प्रेशर नहीं लगाया जाता है इस Flow को डेवलप करने के लिए, और फोर्स्ड में कोई एक्सटर्नल प्रेशर इसमें लगाया जाता है। ठीक है, ये होता है फ्री वोर्टेक्स Flow और फोर्स्ड वोर्टेक्स Flow. नेक्स्ट आता है हमारा one dimensional flow, two dimensional flow and three dimensional flow. इसमें क्या है, वन डायमेंशनल Flow में flow in which parameters like velocity, pressure, density, velocity and temperature vary only in one direction, जिसमें फ्लूइड पैरामीटर्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में चेंज हो, दो डायरेक्शन में चेंज ना हो, उसको बोलते हैं fluid in one dimensional flow. Okay, the flow field is represented by streamline. इसको हम स्ट्रीमलाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, स्ट्रेट एंड पैरेलल, जो कि स्ट्रेट होंगी और पैरेलल होंगी। टू डायमेंशनल Flow में क्या होगा, फ्लूइड पैरामीटर्स हैं वो फंक्शन होंगे रेक्टेंगुलर स्पेस कोऑर्डिनेट एक्स और वाई डायरेक्शन, एक्स और वाई डायरेक्शन में ये हमारे फ्लूइड पैरामीटर्स ट्रेवल करेंगे और जो इसका पाथ होगा वो कर्व्ड होगा, कर्व्ड पाथ में ये स्ट्रीम लाइंस फॉलो करेंगे। और three-dimensional flow हमारा क्या होता है, जिसमें फ्लूइड पार्टिकल्स, फ्लूइड पैरामीटर्स जो हैं हमारे म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं ईच एक्सिस के, जिसमें एक्स वाई जेड हमारे एक्सिस हैं एंड टाइम। ठीक है, stream lines are space curve, ये हमारे स्पेस कर्व होते हैं क्योंकि इसमें थ्री डायमेंशन है, X Y and Z. Next हमारा आता है one two and three dimensional flow. ये देखिए फिगर में आप समझ जाएंगे इसमें क्या बताया था, स्ट्रेट और पैरेलल स्ट्रीमलाइन होंगी। ये देखिए स्ट्रेट और पैरेलल है स्ट्रीमलाइन, इसको बोलते हैं हम वन डायमेंशनल Flow. इसमें चेंज इन स्पीड हमारी फंक्शन है एक्स और टाइम के रेस्पेक्ट में, एक्स डायरेक्शन में और टाइम के रेस्पेक्ट में। टू डायमेंशनल Flow में एक्स वाई फंक्शन है और टाइम के रेस्पेक्ट में। जैसे ये देखिए ये कर्व्ड जो पोर्शन शो हो रहा है ये टू डायमेंशनल Flow का है, और इसका एग्जाम्पल हम देखें तो Flow ओवर ए स्पिलवे।
Flow over a spillway. Spillway के ऊपर का जो पानी स्लाइड करके नीचे आता है तो उस टाइम पे जो हमारा फ्लो होता है वो टू डायमेंशनल होता है। Three-dimensional flow क्या होता है, ये देखिए, ये स्पेस के अंदर इसमें तीनों हमारे axis, X axis, Y axis, Z axis तीनों को हम कंसिडर करते हैं with respect to time. With respect to time हम कंसिडर करते हैं और उस टाइप के फ्लो को हम बोलते हैं three-dimensional flow. But actually हम हर जगह पे वन डायमेंशनल फ्लो को ही कंसिडर करते हैं। नेक्स्ट आता है रेट ऑफ फ्लो और discharge. Discharge क्या होता है? The volume of flow, volume of fluid flowing per second through a section of pipe is called discharge और रेट ऑफ फ्लो। किसी भी पाइप से किसी भी सेकंड जो discharge, जो वॉल्यूम बाहर आता है पानी का या किसी लिक्विड का, तो उसको बोलते हैं हम discharge और रेट ऑफ फ्लो। इसको हम जनरली क्यू से डिनोट करते हैं। और अगर कंसिडर करें कि average velocity of liquid that is V and pipe of cross sectional area A, अगर उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, वहाँ की वेलोसिटी we है, तो discharge हमारा क्या होगा, area into velocity. Q is equal to area into velocity. ये है हमारा ऑप्शन वो बिल्कुल एग्जैक्ट। इसकी अगर हम यूनिट की बात करें, एसआई यूनिट की बात करें, तो इसमें क्या होगा, cubic metre per second. SI unit हमारी होगी क्यूबिक मीटर पर सेकेंड। ये है हमारी unit of discharge of fluid. Next हमारा आता है continuity equation. Continuity equation क्या होती है? An equation which is based on principle of conservation of mass. Principle of conservation of mass is called continuity equation. इसमें क्या बताया गया है, ये देखिए, जैसे पाइप सेक्शन है, एक तरफ से इसका क्रॉस सेक्शन बड़ा है जो कि सेक्शन टू है, एक तरफ से सेक्शन इसका छोटा है जो कि सेक्शन वन है। अब इसने क्या बताया है, जो मास सेक्शन वन पे होगा वही मास हमारा सेक्शन टू पे होगा। इसने इसको एक्सप्रेस भी किया है mathematically. Mass of flow throughout section one, जो सेक्शन वन में है वो उसका मास इक्वल होगा mass of fluid flowing through the section two. तो सेक्शन टू से वो फ्लो कर रहा है तो उसके दोनों के इक्वल होगा। M mass of one section, mass of two section दोनों इक्वल होंगे। तो मास की वैल्यू हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, रो वी ए, रो होती है डेंसिटी ऑफ लिक्विड, वी है वेलोसिटी इनटू एरिया। तो ये हमारे expression density of first liquid into velocity of first liquid into area of first liquid equals to density of second liquid, velocity of second liquid and area of second liquid. तो इसमें क्या है, रो वन हमारी density of fluid at section one, V one हमारी velocity of fluid at section one, A one है cross section area of section one. Okay, same as it is हमारा है rho two, rho V two and A two. ये है हमारी continuity equation. ओके, अगर पाइप में एक सिंगल लिक्विड फ्लो कर रहा है जिसकी डेंसिटी हमारी रो है, तो रो वन और रो टू हमारे इक्वल हो जाएंगे और उसको हम कैंसिल आउट कर देंगे हमारी continuity equation से, और हमारी जो रिड्यूस्ड हमारी इक्वेशन बनती है वो ये बनेगी V one into A one is equal to V two into A two. Okay, इसको बोलते हैं हम continuity equation. नेक्स्ट हमारा आता है energy of a fluid in motion. जब भी कोई लिक्विड मोशन में होता है तो उसके अंदर कौन सी कौन सी एनर्जी होती है, तो उसमें तीन टाइप की एनर्जी होती है, potential energy, kinetic energy and pressure energy. Potential energy को हम डेटम एनर्जी भी बोलते हैं, जो कि इसकी पोजीशन के अलोंग हम कैलकुलेट करते हैं। ये देखिए फिगर में ये पाइप है, इसमें लिक्विड फ्लो कर रहा है और ये डेटम लाइन से जेड की डिस्टेंस पे है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन से ये एक पाइप की पोजीशन जेड जो है हमारी डेटम हाइट है। Okay, potential is potential head is the potential energy of a fluid per unit of its weight. Okay, if we consider a fluid of weight W, अगर हम एक फ्लूइड लें जिसका वेट W है और Z हाइट पे है वो above the arbitrary horizontal line और datum line, then the potential energy, potential energy हमारी क्या होगी, W into Z, weight of water into height, ये होगी हमारी Potential Energy. और पोटेंशियल हेड क्या होगा हमारा, potential energy divide by weight. तो इसको हम W से W कैंसिल आउट और Z यूनिट हमारी आती है पोटेंशियल हेड। ऐसे ही सेम हमारा kinetic energy, kinetic energy क्या है, जिसमें फ्लूइड की हम एनर्जी काउंट करते हैं with respect to its motion. जब फ्लूइड मोशन में हो तो उसकी वजह से उसमें जो एनर्जी होगी उसको बोलते हैं kinetic energy. Kinetic energy का फॉर्मूला हमारा होता है one by two M V square, और एम जो हमारा है मास, मास को हम चेंज कर सकते हैं weight upon acceleration due to gravity, क्योंकि वेट हमारा क्या होता है एम जी, तो एम को हम इस रिलेशन से निकाल सकते हैं। तो एम हमारा क्या होगा डब्ल्यू अपॉन जी, इसकी वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी और ये हमारा रिलेशन क्या होगा one by two W by G into V square. Okay, अब आता है हमारा काइनेटिक हेड। ये था हमारा kinetic energy और अब आता है काइनेटिक हेड। काइनेटिक हेड हमारा क्या है? Kinetic energy divide by weight of fluid. Kinetic energy divide by weight of fluid. तो kinetic energy तो हमारा ये है सेम, और उसको हमने W से डिवाइड कर दिया तो हमारा रिलेशन फाइनल रिलेशन आता है kinetic head is equal to one by two V square by G. Okay, V square by G. Next आता है हमारा pressure energy. Pressure energy क्या है? जो फ्लोइंग लिक्विड है उसके अंदर जो pressure है उसकी वजह से जो उसमें एनर्जी है उसको बोलते हैं pressure energy. इसको हम पी से डिनोट करते हैं। और ये देखिए, ये इसका रिलेशन। Pressure energy हमारी क्या होगी? Pressure into weight divide by specific weight of fluid. Capital W हमारा होगा वेट ऑफ फ्लूइड और स्मॉल डब्ल्यू ये हमारा है specific weight of fluid. Okay, इससे हम जब डिवाइड करते हैं तो हमारा आंसर आएगा pressure energy का। और अगर हम pressure energy sorry pressure head की बात करें, प्रेशर हेड हमारा क्या होता है? Pressure energy into weight of fluid. Pressure energy हमारे पास ये है और वेट हमारे पास W है, तो इसको हमने इसमें पुट किया, इसको हमने इसमें पुट किया और हमारा रिजल्ट आता है P by W, P by W, small W, P by small W. P हमारा है प्रेशर एंड W है हमारा specific weight of fluid. Okay, next हमारा आता है टोटल एनर्जी। टोटल एनर्जी अगर की बात करें किसी भी फ्लोइंग फ्लूइड की तो तीनों का सम होता है, potential energy plus velocity energy plus potential energy. Okay, ये देखिए potential, kinetic and pressure energy, इन तीनों का जब हम सम करते हैं तो हमारे पास आता है ये relation W into Z plus V square by two G plus P by small W. Okay, Z इसमें है datum head, V square by two G pressure head plus small small P divide by W, ये हमारा है pressure head. Okay, pressure head. अब total energy head, total energy head हमारा क्या होगा? इसमें हम इस इक्वेशन को W से डिवाइड कर देंगे, ये इक्वेशन को हम W से डिवाइड कर देते हैं तो इसमें से W को हम कैंसिल आउट कर देंगे और हमारा फाइनल रिलेशन ये बच जाएगा, जो कि ये है बिल्कुल as it is. Total energy हमारी, टोटल एनर्जी हेड हमारा होगा Z plus V square by two G plus P by W in meters, in meters. और एनर्जी की बात करें तो न्यूटन मीटर्स। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा Bernoulli's theorem. बर्नौली साइंटिस्ट था हमारा, उसने एक थ्योरम दी जिसने उसने क्या बताया, किसी भी फ्लोइंग फ्लूइड में किसी भी दो पॉइंट पे अगर हम एनर्जी की बात करें तो वो दोनों कांस्टेंट होंगी। The total energy at a point in a fluid is constant. इसमें कुछ ने लिमिटेशंस दी। Bernoulli theorem states that in a steady continuous flow of a frictionless incompressible fluid, इसने उसने फ्लूइड को incompressible और फ्रिक्शनलेस अज्यूम किया है, और उस केस में जो हमारे तीन टाइप की प्रेशर हेड है, वेलोसिटी हेड है और पोटेंशियल हेड है, इन तीनों को अगर हम सम करें तो वो कांस्टेंट होगा। ये देखिए फिगर में आप समझने की कोशिश करें, इस पॉइंट पे हमारी जो एनर्जी होगी वही एनर्जी हमारी इस पॉइंट पे होगी। बर्नौलीज ने ये डिस्क्राइब किया है। इसकी एनर्जी हम कैसे निकालेंगे, जेड, जेड की वैल्यू यहाँ पे गिवन है जो कि एच वन है, H one V square by two G plus P by W, ये हमारी है pressure energy. और ये देखिए इस पॉइंट पे ये है एच टू जो कि हमारा जेड होगा, वी स्क्वेयर यहाँ पे वेलोसिटी होगी और स्मॉल डब्ल्यू ये हमारे स्पेसिफिक वेट है और पी आपको पता है ये प्रेशर है। इनको जब हम पुट करते हैं तो यहाँ पे जो हमारी एनर्जी आएगी वो सेम एनर्जी हमारी इस पॉइंट पे भी आएगी। ये बताया था Bernoulli's theorem ने। अब है अजम्पशंस। अजम्पशंस ने क्या क्या माना है, the flow is steady, जो फ्लो होगा बिल्कुल Steady होगा, that is उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा प्रेशर का और वेलोसिटी का। The fluid is real, that is viscosity is zero, उस फ्लूइड की विस्कोसिटी जीरो होनी चाहिए। The fluid, the flow is incompressible, flow incompressible हो, ऑब्वियस सी बात है ये तो होता ही है, इसमें रो हमारा कांस्टेंट होगा, डेंसिटी कांस्टेंट होगी। Okay, the flow is continuous with uniform velocity, uniform velocity के साथ वो कंटिन्यूस हमारा फ्लो होना चाहिए। The flow is one dimensional, flow को हमने वन डायमेंशनल कंसिडर किया है along a stream line. Okay, अब इसकी लिमिटेशंस हैं कुछ जिसमें हम Bernoulli's theorem को आगे देखते हैं। The derivation of Bernoulli's equation is based on the assumption that velocity is uniform over the cross section area of pipe. इसमें हमने अज्यूम किया है जो वेलोसिटी है पाइप के अंदर लिक्विड की वो कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है पूरे क्रॉस सेक्शन में, बट प्रैक्टिकली ये ट्रू नहीं है, सच नहीं है practically.
The velocity of liquid is maximum at the centre and is zero at the boundary of the pipe. Boundary पे इसकी वेलोसिटी ज़ीरो होगी और पाइप के सेंटर में जो लिक्विड की वेलोसिटी होगी वो मैक्सिमम होगी। ओके, नेक्स्ट कंसिडरेशन से नेक्स्ट लिमिटेशन है no consideration for loss of energy is made. इसमें कोई भी एनर्जी का लॉस है उसको हमने कंसिडर नहीं किया है। The loss of energy due to pipe friction is considered. इसमें ओनली पाइप फ्रिक्शन को कंसिडर किया है, बाकी सभी लॉस को इसमें कंसिडर ही नहीं किया है। ये था हमारा Bernoulli's theorem के लिमिटेशंस। नेक्स्ट आता है applications of Bernoulli's theorem. Application क्या होती है इसमें, इसके फ़ायदे क्या है? It is also used for approximation of parameters like pressure and speed of the fluid. इसको हम कैलकुलेशन में यूज़ करते हैं, किसकी, वो भी प्रेशर और स्पीड फ्लूइड की कैलकुलेट करने के केस में। The other assumptions, other applications of Bernoulli's principles are venturimeter. It is a device that is based on Bernoulli's theorem and is used for measuring the rate of flow of liquid through the pipe. Okay, next इसकी एप्लीकेशन है जो कि वेंचुरीमीटर का कंस्ट्रक्शन। वेंचुरीमीटर को हम इसी के प्रिंसिपल पे ड्राइव करते हैं। ओके, और वेंचुरीमीटर हमारा होता क्या है, इससे हम लिक्विड जो फ्लो कर रहा है उसकी डिस्चार्ज रेट और वेलोसिटी को हम मेजर करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, और ऐसी ही जो वीडियो होंगी वो काफ़ी सारी अभी आने वाली हैं, तो वेट करते रहिए और जल्दी से जल्दी मैं नेक्स्ट वीडियो भी लेके आ रहा हूँ इसकी एम सी क्यूज़ की। Thank you for watching, have a good day.